आज की वीडियो के अंदर हम लोग यहाँ पे डिलीट बटन के ऊपर काम करने वाले हैं। जब भी आप यहाँ पे किसी भी यूज़र को सर्च करोगे उसका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा और अब आप चाहें तो इस रिकॉर्ड को, पर्टिकुलर रिकॉर्ड को आप यहाँ से डिलीट बटन के ऊपर क्लिक करके डिलीट कर सकते हो। और इसके बाद जैसे ही हम अपने database में चेक करेंगे वो रिकॉर्ड यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। काफ़ी ज़्यादा ईजी है इसको इम्प्लीमेंट करना और अगर आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करोगे तो बहुत ही ईजिली आप इसको बना लोगे। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये हमने लास्ट कोड किया है और यहाँ पे मैं आ जाता हूँ लास्ट में। सबसे पहले तो समझते हैं कि इसकी वर्किंग कैसे है, फंक्शनैलिटी कैसे है, ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि एक्चुअली काम कैसे करेगा। हमें डिलीट बटन के ऊपर काम करना है। जब अब डिलीट ऐसे तो होगा नहीं कि मैं क्लिक कर दूँ और कोई रिकॉर्ड यहाँ से डिलीट हो जाए। नो, मुझे यहाँ पे पहले पर्टिकुलर एम्प्लॉय को या फिर जिसके लिए भी आपने ये ऑटोमेशन टूल क्रिएट किया है, पहले उसके रिकॉर्ड को यहाँ पे मंगाना पड़ेगा। अब चाहे वो Cyber Warriors हो या फिर वो अंकिता सिंह हो, कोई भी रिकॉर्ड हो, पहले उसको हम अपने फील्ड्स के ऊपर बुलाएंगे और ये काम ऑलरेडी हम कर चुके हैं। अभी हम सिर्फ इसको सर्च करेंगे और जैसे ही डिलीट बटन के ऊपर क्लिक होगा ये रिकॉर्ड यहाँ से डिलीट हो जाना चाहिए। अब यहाँ से डिलीट होने से मेरा मतलब है कि database से डिलीट हो जाएगा और जब database में ही रिकॉर्ड नहीं रहेगा तो ऑब्वियसली फॉर्म के ऊपर फैच होकर के कुछ भी नहीं आएगा। तो बहुत ही ईजी है इसको करना। ये हमने लास्ट कोड किया था। ऊपर आते हैं अपने डिज़ाइन में और ये रहा हमारा input type equals to submit, value equals to delete. जैसे बाकी बटन को कुछ ना कुछ नाम दिया है, इस बटन को भी नाम प्रोवाइड कर देना है। मैंने इसको नेम दिया यहाँ पे डिलीट। ऊपर आते हैं। अब ये डिलीट कैसे होगा, पहले हमें किसको डिलीट करना है ये भी देखो। जिसका रोल नंबर या एम्प्लॉय आईडी यहाँ पे है उसे, बाकी रिकॉर्ड से मैं मैच नहीं करा रहा, अपने प्राइमरी की के थ्रू, ऑटो इंक्रीमेंट के थ्रू मैच करा रहा हूँ, क्योंकि आपने देखा database के अंदर दो लोगों का आईडी मैच नहीं हो रहा। नाम सेम हो सकते हैं एक कंपनी में दो एम्प्लॉय के, पचासों के सेम हो सकते हैं, लेकिन एम्प्लॉय आईडी सेम नहीं हो सकता। ऐसी अगर आपने आधार कार्ड ले रखा है, कोई ऐसा फील्ड ले रखा है जो मैच नहीं करेगा, आप उसके थ्रू कर सकते हो। मैं यहाँ पे आईडी कंसीडर कर रहा हूँ। ध्यान देना, ऐसा फील्ड रखना जो दो लोगों का मैच ना हो। अगर मैच कर गया तो वो सारे एंट्री जिनका नेम मैच था वो डिलीट हो जाएगा। आईडी मैच नहीं है तो एक ही बंदे का डिलीट होगा। तो पहले ये जो हमने सर्च आईडी कराया है इसकी वैल्यू को मुझे पिक करना पड़ेगा, उसके बाद मैं इसको डिलीट करा सकता हूँ। तो ऊपर आते हैं अपने फील्ड के अंदर और यहाँ पे हमने सर्च बनाया हुआ है ऑलरेडी। आप देखोगे इसका नाम दे रखा है मैंने सर्च, ठीक है, ये हमें कंफर्म करना था। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग नीचे, कोड को थोड़ा सा सेपरेट करते हैं। यहाँ पे स्टार्ट किया मैंने PHP एंड PHP को कर दिया क्लोज। इस बीच में आकर के अपना कोड करते हैं। इफ़ अगर इस सेट, अगर बटन के ऊपर सेट होता है कौन से मेथड के हेल्प से, तो यहाँ प्रोवाइड किया डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट। अगर पोस्ट मेथड की हेल्प से बटन के ऊपर क्लिक होता है, कौन से बटन के ऊपर, क्या नाम दिया हमने उसका अभी अभी, डिलीट। अगर पोस्ट मेथड की हेल्प से डिलीट बटन के ऊपर क्लिक होता है तो क्या कर, यहाँ पे आकर के मैं उसको प्रोवाइड करता हूँ। तो अब डिलीट पे जब क्लिक होगा तो जो भी यहाँ पे आईडी है पहले उसको अपने पास बुला ले, और जैसे ही आईडी अपने पास आ जाए तो सारे रिकॉर्ड को डिलीट कर दे। तो आईडी को हम बुला लेते हैं। तो एक वेरिएबल बना लिया मैंने डॉलर आईडी। आईडी की जगह पे आप कुछ और लिख सकते हो क्योंकि सिर्फ एक वेरिएबल है। डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट मेथड की हेल्प से मैंने एक फील्ड की एंट्री को यहाँ पे बुला लिया। क्या फील्ड था वो? सर्च फील्ड, उसका नाम हमने सर्च दिया था जो कि मैंने आपको चेक कराया था। तो मैंने कहा जैसे ही डिलीट बटन पे क्लिक होता है, जो भी यहाँ लिखा है one two three four five जो भी लिखा है उसको अपने पास बुला करके रख ले। ठीक है, अब एक काम करते हैं, इसको इको करा लेते हैं। तो मैंने कहा इको डॉलर आईडी की आईडी को ज़रा प्रिंट करके दे कि क्या होने वाला है। एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, डिलीट बटन पे क्लिक करता हूँ तो कुछ नहीं हुआ। वन लिख करके डिलीट बटन पे क्लिक करता हूँ तो आप कोने में देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है वन। होप सो आप इसको देख पा रहे हो। कंट्रोल ज़ीरो से जूम वापस हंड्रेड परसेंट। अगर यहाँ पे थ्री रख के डिलीट पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे ऊपर लिखा हुआ है थ्री, यानी कि रिकॉर्ड सही से मेरे पास आ चुका है, आईडी गेट हो रहा है। अब मैं इसी पर्टिकुलर रिकॉर्ड को चाहूँ तो डिलीट करा सकता हूँ। अब इससे पहले कि हम लोग वीडियो में आगे बढ़े, मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी मिलती है, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, सो यहाँ आते हैं अपने कोड के अंदर। अब इसको प्रिंट कराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बस समझने के लिए था कि हाँ हमारे पास सही से आ रहा है या रिकॉर्ड नहीं आ रहा है। अब जैसे ही मैंने इसको गेट करा लिया है तो क्वेरी चला देते हैं। तो डॉलर क्वेरी equals to क्या क्वेरी चलाना है इसके अंदर हम यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैंने कहा डिलीट, अगेन कैपिटल स्मॉल का कोई चक्कर नहीं है, लेकिन स्पेलिंग सही होना चाहिए। फ्रॉम टेबल का नाम, जो भी आपके टेबल का नाम है वो आएगा। हमारे केस में क्या है, वो फॉर्म है, तो डिलीट फ्रॉम फॉर्म। अगर आप इतना लिख दोगे ना और जैसे ही डिलीट बटन पे क्लिक करोगे सारा कुछ डिलीट हो जाएगा, फिर ये आईडी को मंगाने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बटन पे क्लिक होते ही सारा रिकॉर्ड तो डिलीट करना नहीं है, वो डिलीट करना है जो यहाँ पे लिखा हो, वरना आप ऐसे भी टिक कर दोगे ना बिना डेटा मंगाए तो भी डिलीट कर देगा। किसको डिलीट करना है, जो भी इसके अंदर लिखा हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लगाना पड़ेगा क्लॉज, वेयर क्लॉज या where condition, where ID equals to, समझाता हूँ मैं आपको कौन सी चीज़ें क्या है। यहाँ पे आ जाएगा आपका सिंगल कोट और इसके बीच में आपको लिखना है डॉलर आईडी। अब समझते हैं इस स्टेटमेंट को, इस क्वेरी को। देखिए क्वेरी लगाई डिलीट फ्रॉम आपके टेबल का नाम, डिलीट फ्रॉम फॉर्म, कि भाई फॉर्म नाम के टेबल से डिलीट करना है। इतना लिख दोगे तो सारा डिलीट हो जाएगा। तो मैंने आगे क्या कहा, किसको डिलीट करना है, वेयर, जहां पे आईडी, ये आईडी की spelling as it is match होनी चाहिए है जो भी आपके टेबल के फील्ड का नाम है इस जगह पे, ठीक है। तो मैंने कहा जहां पे आईडी क्या हो, डॉलर आईडी। अब ये डॉलर आईडी जो आपने ऊपर यहाँ जो भी लिखा होगा वो एज it is यहाँ पे आपको रखना है। अब डॉलर आईडी के अंदर क्या आ रहा है, सर्च फील्ड से वैल्यू उठा करके ला रहे हैं। सर्च फील्ड कहाँ पे है, वो हमारे HTML के पार्ट में है, जो कि ये रहा। तो इन शॉर्ट हमने PHP के अंदर क्या कॉल किया अब तक, यहाँ पे समझते हैं। मैंने कहा जैसे ही बटन पे क्लिक होता है तो जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है उसको मैच कर और डिलीट कर दे, तो इस लाइन का वो मीनिंग बनता है। अब ये क्वेरी ऐसे तो चलेगी नहीं, इसको एग्जीक्यूट कराना पड़ेगा। तो dollar data equals to again वही MySQL I underscore query, इसको चाहिए दो पैरामीटर। पहला हो जाएगा हमारा कनेक्शन फाइल जो कि था डॉलर कॉन, दूसरा हो जाएगा हमारा ऊपर वाला लाइन जो कि है डॉलर क्वेरी। इसको कॉपी करे, यहाँ पे पेस्ट करे, इतना करने से क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब या तो ये एग्जीक्यूट होकर के डिलीट हुआ होगा या नहीं हुआ होगा। तो मैंने कहा इफ, अगर डॉलर डेटा, अब ये डेटा को ही मालूम है कि क्वेरी एग्जीक्यूट हुआ है या नहीं हुआ है, अगर डॉलर डेटा चल पड़ता है तो क्या कर, फिलहाल के लिए ज़्यादा कुछ मत कर, एक लाइन प्रिंट कर दे, रिकॉर्ड डिलीटेड। ठीक है, बड़ा ही सिंपल सा मैसेज मैंने इसको पास किया। अब या तो डिलीट हुआ होगा या नहीं हुआ होगा। अगर नहीं हुआ है तो क्या करना है, नीचे के ब्रेसेस देख लो कितने ओपन है कितने क्लोज है। तो मैंने कहा इको करा दे, क्या प्रिंट करा दे, फेल्ड टू डिलीट। आप अपने अकॉर्डिंग मैसेज को चेंज कर सकते हो। जूम कम कर देता हूँ ताकि आपको पूरा का पूरा कोड एक ही पेज के ऊपर दिख जाए। तो ये हमारा कुछ कोड है। मैं इसको सेव करता हूँ और यहाँ पे आकर के इस हैश को हटा करके रिफ्रेश करेंगे। यहाँ पे आकर के मैंने सर्च किया, let's take an example one, वन पे सर्च किया, अब यहाँ पे कुछ ना कुछ वैल्यू प्रेजेंट है, ठीक है। जैसे ही मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ तो वो हो गया खाली। खाली क्यों हो गया? क्योंकि एक तो बटन पे क्लिक हुआ, दूसरी चीज़ डिलीट बटन पे क्लिक हुआ। यहाँ पे लिख करके आता है रिकॉर्ड डिलीटेड, यहाँ पे आकर के ब्राउज पे क्लिक करता हूँ तो आप देखोगे वन नाम की पूरी की पूरी एंट्री खाली हो गई, ठीक है, और यहाँ से वो डिलीट हो गया। अब अगर मैं यहाँ पे आकर के वन को सर्च कराऊँ तो कुछ भी नहीं मिलने वाला आपको। चलिए फोर वाले को डिलीट करके देखते हैं। तो मैंने कहा फोर, सर्च कर कौन है, मैंने कहा इसको नहीं चाहिए, बच्चा छोड़ करके चला गया, या एम्प्लॉय जो काम करता था वो जा चुका है, तो मैंने कहा अब इसको भी डिलीट कर दे, कहता रिकॉर्ड डिलीटेड। यहाँ पे आकर के देखते हैं तो फोन नंबर भी यहाँ से डिलीट हो चुका है, और दोबारा सर्च करने पे यहाँ पे भी वो आपको नहीं मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से हम लोग डिलीट को इम्प्लीमेंट करते हैं। मैंने पूरी कोशिश की कि आपको ईजी वे में समझा दूँ और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.